सुरक्षा कर्मियों पर, मेडिकल की टीम पर, सुच्छता कर्मियों पर हमला कर रहे हैं। एक अच्छम में अपराद है और इस प्रकार की गिर्थे को कताई ब्रदास्त नहीं किया जा सकता। इसी को दृष्टिकत रखते वे हम लोगों ने उत्तरप्रदेश में अपिडिमिक एक्ट में ब्यापक संसोधन करने की एक कारवाई को आगे बढ़ाया है। और इसके तहट अब तक इसमें भारत सरकार ने जो अपना अभी हाली में अपिडिमिक एक्ट में संसोधन किया है हैपेडिव एक्ट 897 में उसके तहद वारत सरकार ने मेडिकल के करमियों पर किसी प्रकार का हमला दूर भिवार इसके लिए जो सजा और जुर्माने का प्रावधन किया है हम लोगों ने इस्टेट में वहत लाको किया ही है इसके साथ ही सुरक्षा करमियों पर, शच्छता कर्मियों पर और करोना वारियर्स पर या करोना योत्धाओं पर अगर कोई भी विक्ति हमला करता है तो उसे साथ साथ तक की सजा और पांच लाग तक रुपी तक का जुरवाना ये करने का हम इस संसोधन के माद्यम से इस संसुधन के मातने से इस कारवाई को हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं आज भी कानपूर में कुछ लोगों ने तो सहस किया है और मैं पुलिस के अधिकारियों को सबस्ट कर देना चाहता हूँ अभी तो IPC की सुसंगत धाराओं के अंतरगत इनके खिलाब प्रभावी कारवाई करते भी इनके खिलाब गैंगैस्दर और NSA के तहट भी बहुत सक्ट कारवाई की जाए क्योंकि ये लोग कारोना कैरियर का काम कर रहे हैं समाज में अभिवस्था भेला रहे हैं और इस प्रकार की अभिवस्था और अराजकता को कताई स्वीकार नहीं किया जा सकता है कि जब जान पर जान को हतेली पे रखकर एक बड़ी टीम मेडिकल की टीम, सुरक्सा की टीम, सुच्छता करवियों की टीम डोर स्टेप डिलिवरी से जुड़ी भी टीम सेनिटाइजन से नेज़न से जुड़ी भी टीम युद दस्तर पर 23 करोड जनता की सिवा में कारे कर रही हो मुठी भर लोग अभिवस्था भेलाने का प्रियास करें इसको कताई स्वीकार नहीं किया जा सकता है प्रभावी कारवाई करें ऐसे लोगों के खिलाफ और कारवाई करने में किसी प्रकार कर संकोच न करें इसके लिए स्पष्ट आदेश दे गये हैं जो भी दोस्य होगा उन सब के खिलाफ बहुत सकत कारवाई करेंगे जो प्रोस प्रकार करेंगे एक थीयूंत Libya स्वीकार फटा करेंगे था specific लोगों कारवाई by बह्ता बावाई